दुनिया में इंटेलिजन्ट तो सभी लोग होते हैं लेकिन कुछ लोग जादा इंटेलिजन्ट होते हैं और कुछ उससे कम इंटेलिजन्ट होते हैं जो लोग अधिक इंटेलिजन्ट होते हैं उनकी सोचने की छमता भी अधिक होती है इसलिए वो लोग अधिक तर कामों में सबलता हासिर कर लेते हैं लेकिन जो लोग कम intelligent होते हैं उनकी सोचने की छमता भी थोड़ी कम होती है और उनसे अच्छे काम भी खराब हो जाते हैं intelligent व्यक्ति हर काम को बप्पू भी कर लेता है और वो दुनिया में अपना नाम भी रोशन कर रहता है intelligent व्यक्ति smart person की एक अलग सोचें आप कुछ काम करने जा रहे हैं तो आप उसके बारे में अच्छे से सोच विचार कर लें कि आपको ये काम कैसे करना है जिससे आपको सफलता हासिल हो जाए अगर आप काम करने से पहले एक बार अच्छे से सोच विचार कर लेंगे तो आपको उस काम में सफलता हासि कि यह पैचानद होती है कि वो किसी काम करने से पहले उसके बारे में सोचता है नम टिप्स two हर मुश्किल काम को करने की कोशिश करें लोगत season होते हैं जो किसी कट मुश्किल काम को देखकर जिए ना कर पाने की हार मान लेते हैं लेकि ऐसा बिल्कों भी नहीं करना चाहिए क्योंकि आप पहले से हार मान लेते हैं तो आप कभी भी किसी मुश्किल काम को नहीं कर पाएंगे वही आप किसी मुश्किल काम को करने का पर कोशिश करेंगे तो आप दो काम भी पूरा कर सकेंगे और करके दिखाएं इसमें आपका IQ तो बढ़ें साथी में लोग काम करने की तारीफ भी करेंगे और आपको एक Intelligent व्यक्ति करेंगे कहेंगे जिससे आपका दुनिया में काफी नाम होगा तिक्स नमबर पोर बोलने से पहले सोच ले एक आपको बाहर बना है तो आपको बहुति करेंगे लोगों पेचानल बनानी चाहिए लेकिन आप ध्यान रखें कि आप उन्हीं लोगों से जान पैचान बनाए जो intelligent हो उनका बातचीत करने इसका धंग अच्छा हो क्योंकि आप किसी intelligent व्यक्ति से मिलेंगे या पिर कई लोगों से मिलेंगे तो आप उनसे बात करेंगे और कुछ नए जानेंगे आपको कई intelligent व्यक्ति मिल जाता है और आप उसकी बातों नाने की कोशिश करते हैं तो आप उसकी तरह एक intelligent व्यक्ति बन सकते हैं क्योंकि आप भी उसके जलसा बनने का कोशिश करेंगे टिप्स नमबर 6 एक intelligent व्यक्ति बनने के लिए आपको अच्छी अच्छी और अलग-अलग किताबे पढ़नी चाहिए क्योंकि ये किताबे पढ़ने से आपका दिमाग काफी तेज होगा और आपकी काफी चीजों का ग्यान भी हो जाएगा जिससे आप लोगों को भी अच्छा ग्यान मिलेगा और जीवन में काफी उचाई तक पहस सकते हैं एक intelligent की पहचान उसके ग्यान से होती है इसलिए ग्यान लेने के लिए किताबे पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है इस नमबर सेमें intelligent बनने के लिए आप कभी भी tension ना ले क्योंकि जो लोग tension लेते हैं उनके हर अच्छे काम खराब हो जाते हैं और वो अपनी tension में कुछ गलत भी कर जाते हैं जिसके कारल लोग उसे गलत समझने लगते हैं इसलिए हमिशा अपने मन को शांत रखना चाहिए ताकि आप कुछ बलत ना करें और समाज में आपकी एक अच्छी पैचान बनी रहे क्योंकि एक intelligent व्यक्ति को पैचान अच्छी ही होती है आपको ये फुल जानकारी intelligent की मिल गई है तो आप इस वीडियो को खुटेते हैं दिल से like, share and subscribe जरूर करना और ये वीडियो अच्छी लगे तो please जरूर करिएगा और तक तक के लिए bye bye मिलते हैं अगले next वीडियो में